हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे, काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक है कि कोई भी महिला की डीएनसी हुई हो, सर्जिकल एबॉर्शन हुआ हो या फिर मेडिकल एबॉर्शन हुआ हो या फिर प्री मैच्योर डिलीवरी हो गई हो, यानी कि समय से पहले गर्भपात हो गया हो, ऐसी कंडीशन में महिलाओं को ब्रेस्ट पेन होने लगता है, ब्रेस्ट से milk आने लगता है, बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है। तो इसके क्या कारण होते हैं और इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। कोई भी महिला का यानी कि अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई थी या किसी की प्रीमैच्योर डिलीवरी हो गई है, तो अगर प्रेगनेंसी हो जाती है महिला को तो बॉडी में पूरे हार्मोन्स यानी कि एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, सारे हार्मोन्स इस तरह से बैलेंस हो जाते हैं कि उनको बच्चे को नौ महीने तक कैरी करके चलना है। पर मान लीजिए किसी को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, डेढ़ महीने दो महीने में पता चल गया, अब ऐसे में पेशेंट उसको कंटिन्यू तो नहीं करेगा, तो पेशेंट सोचता है कि मैं दवाइयाँ ले लेता हूँ या फिर मैं सर्जिकल अबॉर्शन करवा लेता हूँ, जैसा भी पेशेंट को सूटेबल लगे वैसे पेशेंट कर सकता है, पर जो भी प्रोसीजर अपनाना है वो डॉक्टर की सलाह से ही करना है, ठीक है। अब आपका एबॉर्शन तो हो गया, एबॉर्शन कंप्लीट हो गया या प्रीमैच्योर डिलीवरी हो गई किसी की पाँच महीने में, छः महीने में, सात महीने में, तो जब भी आपकी डिलीवरी होती है या प्रेगनेंसी डिस्टर्ब होती है, यानी कि जो भी मटेरियल था पूरा आउट हो गया, यूट्रस से बाहर आ गया, तो हमारे ब्रेन को सिग्नल मिलता है कि इनकी डिलीवरी हो गई है। नॉर्मली जब हाँ नौ महीने में डिलीवरी होती है, चाहे वो सिजेरियन हो चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी हो, ब्रेन को ये सिग्नल मिलता है कि डिलीवरी हो गई है। डिलीवरी होने के बाद में सबसे पहला काम क्या होता है महिला का कि डिलीवरी होने के बाद में उसको आ, बच्चे को दूध पिलाना रहता है। तो जैसे ही डिलीवरी होती है तो हार्मोन रिलीज होते हैं, प्रोलैक्टिन हार्मोन्स बढ़ जाता है बॉडी में। प्रोलैक्टिन हार्मोन्स के बढ़ने के बाद में आ, milk बनना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि दूध का निर्माण होना स्टार्ट हो जाता है। अब अगर आपकी नौ महीने के बाद में डिलीवरी हुई तो डिलीवरी के आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद या दो घंटे बाद हम बच्चे को दूध पिलाने के लिए बोलते हैं कि बच्चे को दूध पिलाओ आप, ठीक है। तो जल्दी से हमारी जो मैमरी ग्लैंड होती है जो आ, milk प्रोडक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, वो एक्टिव हो जाती है तुरंत और दूध बनना चालू हो जाता है। तो जब बच्चे को दूध पिलाना रहता है तो milk तब तक बनना स्टार्ट हो जाता है। ये कई कई बार ही चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे भी लग जाते हैं, बहुत सारे केसेस में आ, milk थोड़ा लेट बनना स्टार्ट होता है, ठीक है।
अब ये तो हो गई नौ महीने के बाद की बात, पर अगर आपने डेढ़ दो महीने में दवाई खा ली, तीन महीने में आ, सफाई करवा ली या पाँच महीने छः महीने की प्रीमेच्योर डिलीवरी हो गई, तो ऐसे में भी सारी प्रोसीजर वही होती है जो नौ महीने में होती है। सिर्फ फ़र्क इतना रहता है कि नौ महीने के बाद में बच्चा आपके हाथ में आ जाता है कैरी करने के लिए, सारे ज़माने को पता चल जाता है कि भाई इनकी डिलीवरी हो गई है, लड़का हुआ लड़की हुई जो भी हुआ है, ठीक है। तो उस टाइम पे भावनाएं काफ़ी चेंज हो जाती है और फिर milk का प्रोडक्शन तो ज़रूरी रहता है बच्चे को दूध पिलाने के लिए, पर आपकी प्रीमेच्योर डिलीवरी हो गई या फिर आपने सफाई करवा ली, आपने मेडिसिन खा ली बच्चा हटाने के लिए, तो ऐसी कंडीशन में आप किसी को कुछ बताएंगे नहीं, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि भाई आपके साथ में क्या हुआ है या आपने क्या प्रोसीजर करवाया है, पर आपके ब्रेन को सिग्नल मिलता है कि इनकी डिलीवरी हो चुकी है। अब डिलीवरी हो गई तो आगे का काम तो उनको करना ही है, तो ब्रेन प्रोलैक्टिन हार्मोन को रिलीज करता है, उसका लेवल बढ़ाता है और प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल बढ़ता है तो milk बनना चालू होता है। तो बहुत सी महिलाओं को आ, स्टार्टिंग में पानी यानी कि कलरलेस वाटर आने लगता है, एक एक दो दो ड्रॉप, किसी किसी को milk भी आने लगता है, ठीक है। तो उस कारण से ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है, क्योंकि अभी आपका तो दो महीने तीन महीने की या डेढ़ महीने की प्रेगनेंसी थी, आपने हटाई, खुद ने हटाई है, तो अब बच्चे को दूध तो कहाँ से पिलाओगे आप, है ना। तो ऐसे में क्या होता है कि मेमोरी ग्लैंड एक्टिव होने से आ, ब्रेस्ट में ब्रेस्ट का साइज बढ़ना, ब्रेस्ट एकदम पत्थर जैसे टाइट हो जाना, milk निकलना या पानी निकलना, इस तरह की प्रॉब्लम्स होती है। और ये ब्रेस्ट टाइट होते तो इतने ज़्यादा हार्ड हो जाते, बिल्कुल पत्थर जैसे होने लगते और बहुत ज़्यादा जलन होने लगती है। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है कि एक तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, नॉर्मल वाटर पीना है, बहुत गर्म भी नहीं बहुत ठंडा भी नहीं। बार बार ब्रेस्ट को टच नहीं करना है, प्रेस नहीं करना है, जितना हो सके रिलैक्स रहो, टेंशन मत रखो कोई भी बात की। और ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ट्रीटमेंट नहीं बताऊंगी, सिर्फ मैं नॉलेज के लिए वीडियो बना रही हूँ। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, आप डॉक्टर से नहीं कंसल्ट कर पा रहे हो, तो मेरे भी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, आप मेरी अपॉइंटमेंट बुक करके मुझसे बात कर सकते हो। अब इस कंडीशन में आपको एक तो दूध नहीं पीना है, दलिया नहीं खाना है, क्योंकि milk पीने से और दलिया खाने से milk का प्रोडक्शन और बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। तो दो चार दिन के लिए milk या दलिया नहीं लेना है, ठीक है।
डॉक्टर से तुरंत कांटेक्ट करना चाहिए कि डॉक्टर मुझे इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है, तो डॉक्टर आपकी कंडीशन को देख करके आपको प्रोलैक्टिन हार्मोन को डाउन करने की मेडिसिन देंगे, साथ ही में एंटीबायोटिक्स देंगे, पेन किलर देंगे। तो जो भी प्रॉब्लम्स रहेगी उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाएगी और आप कम से कम पाँच दिन का कोर्स पूरा करेंगे जब तक आपको पूरी तरह से रिलीफ मिल जाएगा। क्योंकि ब्रेस्ट में पेन होना बहुत खतरनाक हो जाता है, क्योंकि जिन पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है इतना पेन होता है कि पेशेंट वर्ड में बयां नहीं कर पाते कि उसकी क्या हालत हो रही है। लेडीज से रोती है कि बिल्कुल सहन नहीं हो रहा, जल्दी से इसका ट्रीटमेंट करिए। क्योंकि जब वो ब्रेस्ट एकदम टाइट हो जाते पत्थर जैसे, तो कई बार ही ऐसा लगता है कि बिल्कुल फट जाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ रहा है ऊपर से, क्योंकि milk बाहर निकल नहीं रहा और मैमरी ग्लैंड एक्टिव है तो वो तो milk का प्रोडक्शन करेगी, तो उसके कारण महिला को ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि ब्रेस्ट बिल्कुल फट जाएगा, इतना ज़्यादा प्रेशर मेरे को लग रहा है। बहुत सारी आ, महिलाओं के ब्रेस्ट एकदम नीले से पड़ जाते हैं, किसी के लाल पड़ जाते हैं और वेन ऊपर से दिखने लगती है। तो अगर आपके साथ भी इस तरह की प्रॉब्लम्स हो रही है तो तुरंत इमीडिएट डॉक्टर से कंसल्ट करें और ट्रीटमेंट लेना चाहिए। ब्रेस्ट पे बहुत ज़्यादा सिकाई, सिकाई नहीं करनी चाहिए, कोई भी गर्म पानी से भी नहीं तो ठंडे पानी से भी नहीं, क्योंकि ऐसे में गांठें बन सकती है जो कि काफ़ी टाइम तक सही नहीं होती है। और आप ट्रीटमेंट लेंगे तो बहुत जल्दी से आपको रिलीफ मिल जाएगा और आपकी जो टेंशन है वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।